नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है इसका जो है हम इंडिया जीके का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे। आपको पता है अभी आपका कांस्टेबल का exam भी आ रहा है और भी exam आ रहे हैं, तो उनमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको हेल्प मिल सके तो इसीलिए आज हमारे हर एक सेक्शन को कवर करेंगे। History भी कवर करेंगे, पॉलिटी भी कवर करेंगे और इकॉनमी भी कवर करेंगे और जियोग्राफी भी जो है वो कवर करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा हर एक सेक्शन से देख लेंगे ताकि एक छोटा सा रिवीजन भी हो जाए और exam पॉइंट ऑफ व्यू से भी थोड़ी हेल्प मिल जाए। तो 137 नंबर क्वेश्चन से अभी हम स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं Buddhism became the state religion during the reign of, तो किसके शासनकाल के दौरान जो था वो बौद्ध धर्म एक राज्य धर्म बना था। बुद्धिज्म की बात करें कि ये स्टेट रिलीजन जो था वो किसके कार्यकाल के दौरान बना था, तो बुद्धिज्म जो था वो अशोक के कार्यकाल के दौरान जो था वो स्टेट रिलीजन बना था। ऑप्शन बी अशोक जो है वो सही आंसर है। अब अशोक के कार्यकाल के दौरान क्या हुआ, ये स्टेट रिलीजन बन गया। अशोक आपको पता है, अशोक के बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ा होगा। अशोक, अशोक जो था इसने जो था बैटल ऑफ कलिंग, कलिंग का जो युद्ध जो युद्ध जो था वो अशोक के कार्यकाल के दौरान हुआ था। अब कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि अशोक ने जो था वो कलिंग पर कब विजय प्राप्त की थी। दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व जो था वो इसने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। पहला क्वेश्चन आपने ये याद रखना है। इसके अलावा अशोक तो आपको पता है, अशोक ने जो था वो बौद्ध धर्म को भी अपना लिया था। अब जब अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया तो इसने बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए जो था वो अलग अलग जगह पर जो था वो अलग अलग स्थानों पर अलग अलग देशों में जो था वो अपने धर्म प्रचारक भेजे थे। तो एक बार exam में क्वेश्चन पूछा गया था कि अशोक ने जो था वो श्रीलंका किसको भेजा था। अशोक ने जो था वो महेंद्र और संघमित्रा को जो था वो श्रीलंका भेजा था। अशोक ने जो था वो हिमालय पर्वत की ओर किसको भेजा था, तो मझिम एक नाम था, मझिम को जो था वो हिमालय पर्वतीय देश की ओर जो था वो भेजा था। और कश्मीर तथा गंधार किसको भेजा था, तो कश्मीर और गंधार जो था वो मझान मझांतिक को जो था वो भेजा था। मझांतिक को जो था वो कश्मीर और बंगाल भेजा गया था। ये छोटे छोटे नाम आपने याद रखने हैं एग्जैक्टली, जो भी पूछा जाए फिर आप रिलेट कर पाएंगे। 138 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं during whose reign did the Mongols first invade India. तो किसके शासनकाल के दौरान मंगोलों ने भारत पर सबसे पहला आक्रमण किया था। अगर मंगोलों की बात करें कि उन्होंने भारत पर किसके शासनकाल के दौरान पहली बार आक्रमण किया था, तो मंगोलों ने जो था वो इल्तुतमिश के कार्यकाल के दौरान जो था वो पहली बार भारत पर आक्रमण किया था। कौन सा? इल्तुतमिश। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब मंगोलों ने जो था वो आक्रमण किया था इल्तुतमिश के कार्यकाल के दौरान। अब इल्तुतमिश के बारे में आप ध्यान रखिए कि इल्तुतमिश ने जो था वो क्या किया था, इल्तुतमिश ने जो था वो कुतुब मीनार, कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का जो था वो कार्य जो था वो पूरा करवाया था। इसकी नींव जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा रखी गई थी और इल्तुतमिश ने जो था वो इसका कार्य पूरा कराया था। ये आपने ध्यान रखना है। इल्तुतमिश ने जो था वो एक चालीसा ग्रुप बनाया था। चालीसा ग्रुप इल्तुतमिश ने बनाया था और इल्तुतमिश ने जो था वो कुछ सिक्के भी जो था वो इंट्रोड्यूस किए थे। अब सिक्के जो इसने इंट्रोड्यूस किए थे उनमें इसने चांदी का एक टका सिक्का इंट्रोड्यूस किया था और तांबे का एक जीतल सिक्का जो था वो इंट्रोड्यूस किया था। तो चांदी और टका, इनके चांदी का टका था और जो तांबे का जो था वो उसको जीतल कहते थे। ये सिक्के जो था वो इसके द्वारा इंट्रोड्यूस किए गए थे। तो ये सिक्के भी आपने ध्यान रखने हैं कि इसने कौन कौन से सिक्के इंट्रोड्यूस किए थे।
तो अगला क्वेश्चन देखिए 139 क्वेश्चन बोलते हैं श्रीरंगपट्टनम इज एसोसिएटेड विद, श्रीरंगपट्टनम जो था वो किससे संबंधित है? तो श्रीरंगपट्टनम में आपने क्या सुना होगा, श्रीरंगपट्टनम के बारे में आपने सुना होगा ट्रेटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि जो था वो टीपू सुल्तान के कार्यकाल के दौरान होती है। टीपू सुल्तान ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब क्वेश्चन पहला तो यही बन गया कि टीपू सुल्तान ने किसके साथ जो था वो इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे। अपोजिशन में तो कोई होगा, जब संधि हुई होगी तो ऑब्वियसली जो था वो दो लोगों के बीच में हुई, हुई होगी। तो दूसरी तरफ जो था वो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। लॉर्ड कॉर्नवालिस का नाम आपने ध्यान रखना है। श्रीरंगपट्टनम में जो था वो ट्रीट, जो टीपू ने क्या किया था, टीपू ने जो था वो यहाँ पर एक स्वतंत्रता वृक्ष भी लगाया था। ये फ्रांस और मैसूर की जो फ्रेंडशिप थी उसका एक प्रतीक था, ये भी आपने ध्यान रखना है। टीपू सुल्तान जो था वो बाद में चलकर जैक, जैकोबियन क्लब का एक सदस्य भी बना था, ये भी आप ध्यान रखिए। अब टीपू सुल्तान के बारे में हो गया, लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो था अपने कार्यकाल में जो था वो सिविल सेवा और पुलिस सेवा इनको काफ़ी बढ़ावा दिया था, तो इसीलिए जो था वो सिविल सेवा का जन्मदाता भी इनको कहा जाता है। इन्होंने जो था वो अपने कार्यकाल के दौरान स्थायी बंदोबस्त भी जो था ये व्यवस्था इन्होंने लागू करवाई थी। और ये जो कॉर्नवालिस है इसकी समाधि कहाँ पर स्थित है? इसकी समाधि जो था वो उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में जो है वो स्थित है, ये भी ध्यान रख लीजिए। तो ये बेसिक क्वेश्चन है। 140 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who build the famous Dilwara temple. ये जो प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर है इनका निर्माण किसने करवाया था? तो देखिए प्रसिद्ध दिलवाड़ा के मंदिर जो थे इनका निर्माण करवाया गया था तेजपाल के द्वारा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अभी दिलवाड़ा मंदिर है कहाँ पर स्थित, एक बार ये भी क्वेश्चन exam में पूछ लिया गया। दिलवाड़ा के मंदिर जो है वो माउंट आबू में स्थित है, माउंट आबू में स्थित है। और थर्टीन सेंचुरी में जो था वो इनका निर्माण जो था वो किसने करवाया था? तेजपाल के द्वारा। तेरहवीं शताब्दी में जो था वो इनका निर्माण करवाया गया था। वैसे तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि माउंट आबू कहाँ पर स्थित है। माउंट आबू जो है वो राजस्थान में पड़ता है, ये भी ध्यान रखिए। तो ये सब हो गया यहाँ से इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the first Indian to be elected to the leadership of Communist International was. तो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नेतृत्व के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नेतृत्व के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? वो थे एम एन रॉय। कौन थे? M N Roy. Option A जो है वो सही आंसर है। अब एम एन रॉय जो था वो पहले व्यक्ति थे। अच्छा, एम एन रॉय आप बहुत बार आप पढ़ते रहते हैं, अलग अलग जीके के क्वेश्चन इनसे रिलेटेड बनते रहते हैं, परंतु आपको पता है एम एन रॉय का पूरा नाम क्या है? इनका पूरा नाम जो है एम एन स्टैंड करता है मनमेन मनबेंद्रा मनबेंद्रा नाथ रॉय। मनबेंद्रा नाथ रॉय जो है इनका पूरा नाम है, ये आप ध्यान रखिएगा, मनबेंद्रा नाथ रॉय इनका पूरा नाम है। और ये ये जो था वो पहले इंडियन थे जो इलेक्ट किए थे कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के लिए। अच्छा, ऐसा ही एक और क्वेश्चन बनता है। एक और क्वेश्चन क्या बनता है यहाँ से कि पहले इंडियन कौन थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए इलेक्ट किए गए थे? पहले इंडियन जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए इलेक्ट किए गए थे उनका नाम था दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी आपने ध्यान रखना है कि ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए जो था वो इलेक्ट किए गए थे।
मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन बोलते हैं right to property was removed from the list of fundamental rights which by which amendment. तो बोलते हैं किस संशोधन द्वारा जो था वो मूल अधिकारों की सूची से जो था वो संपत्ति के अधिकार को हटाया गया था। आपको पता है राइट में जो था वो राइट टू प्रॉपर्टी आता था, परंतु राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल से हटा दिया गया। अब ये कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा किया गया? ये किया गया फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से रिवाइज कर लीजिए। राइट टू प्रॉपर्टी जो था वो पहले फंडामेंटल राइट की श्रेणी में हुआ करता था, परंतु फंडामेंटल राइट से इसको डिलीट कर दिया गया और इसको बना दिया गया अब लीगल राइट। अब लीगल राइट इसको बना दिया गया है फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि 1978 की थी, उसके माध्यम से जो था वो इसको डिलीट किया गया। अब लीगल राइट इसको बनाया गया तो इसको आर्टिकल 300 ए और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नंबर 12 इसमें जो था वो डाल दिया गया। तो ये याद रखना है कि ओरिजिनली ओरिजिनली अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे पास कितने फंडामेंटल राइट हुआ करते थे, हमारे पास सात फंडामेंटल राइट हुआ करते थे, परंतु सात फंडामेंटल राइट हुआ करते थे, फंडामेंटल राइट टू प्रॉपर्टी को जब डिलीट कर दिया गया तो अब छः फंडामेंटल राइट ही जो है वो बच गए हैं। तो छः फंडामेंटल राइट बच गए हैं, पहले सात हुआ करते थे। ये सब जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपने याद रखना है इनके बारे में। अगर फंडामेंटल राइट की बात करें तो फंडामेंटल राइट में जो छः फंडामेंटल राइट आते हैं उनमें राइट टू इक्वलिटी आता है, राइट टू फ्रीडम आता है, राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन आता है, right to freedom of religion आता है, कल्चरल और एजुकेशनल राइट आता है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज आता है। तो ये छः फंडामेंटल राइट जो हैं वो आते हैं। ये सब आप ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who decides whether particular bill is money bill और नॉट। देखो ये कौन निर्णय करता है कि जो विधेयक है वो धन विधेयक है या नहीं है, तो ये डिसाइड किया जाता है स्पीकर के द्वारा। स्पीकर कौन सा? लोकसभा का स्पीकर। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। स्पीकर ऑफ लोकसभा जो है वो डिसाइड करता है कि कोई भी बिल जो है वो मनी बिल है या फिर नहीं है। अब देखो एलाइड वगैरह के एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और HPSSC ने भी डेफिनेटली ये क्वेश्चन अब पूछा है। वो पूछा गया है कि जो डेफिनेशन है मनी बिल की वो कौन से आर्टिकल में जो है वो बताई गई है। तो डेफिनेशन ऑफ मनी बिल जो है वो आर्टिकल नंबर 110 में जो है वो बताई गई है। 110 नंबर जो आर्टिकल है आपका वहाँ पर डेफिनेशन ऑफ मनी बिल जो है वो बताई गई है। मनी बिल के बारे में और भी जानिए। देखो मनी बिल जो है जब भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो लोकसभा में ही जो है वो सबसे पहले ये इंट्रोड्यूस किया जाएगा, ये ध्यान रखिए। दूसरा, इसको इंट्रोड्यूस करने से पहले जो है वो प्रेसिडेंट की प्रेसिडेंट की अनुमति लेना जो है वो ज़रूरी है। तो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति की अनुमति लेना जो है वो ज़रूरी है। On the recommendation of president ही जो है ये इंट्रोड्यूस किया जाता है। और ये भी जब भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो एक मिनिस्टर के द्वारा ही जो है वो इसको इंट्रोड्यूस किया जाता है। कोई भी लोकसभा का सदस्य इसको इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता, ओनली मिनिस्टर ही जो है वो इसको इंट्रोड्यूस कर सकता है। और एक बार जब लोकसभा से ये पारित हो जाता है उसके बाद जाता है ये राज्यसभा में, और राज्यसभा के पास इसको लेकर बहुत कम शक्तियाँ जो हैं वो होती हैं कि राज्यसभा जो है इसको इसके ऊपर कोई भी ऑब्जेक्शन लगा सके या इसको रिजेक्ट कर सके। राज्यसभा ना ही इसको रिजेक्ट कर सकती है और ना ही इसको अमेंड कर सकती है, ये ध्यान रखिए।
जब बिल जो है वो दोनों हाउसेज से पास हो जाएगा उसके बाद प्रेसिडेंट की अनुमति जो है वो ज़रूरी होती है, और प्रेसिडेंट जो है वो अनुम-, अपनी अनुमति दे भी सकता है, अपनी अनुमति को होल्ड भी कर सकता है, परंतु इसको जो है वो रिकंसिडरेशन के लिए जो है वो वापस नहीं भेज सकता। प्रेसिडेंट जो है वो रिकंसिडरेशन के लिए वापस नहीं भेज सकता इसको कि आप फिर से कंसीडर कीजिए। तो ये सब जो है मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपने मनी बिल पढ़ा होगा पॉलिटी में तो आपको समझ ज़रूर आया होगा, आपका रिवीजन ज़रूर हुआ होगा यहाँ से। आगे बोलते हैं which is not in the state list under the constitution of India. बोलते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इनमें से कौन सा जो है वो स्टेट लिस्ट में नहीं आता है। जब नहीं आपसे पूछा गया है तब आप ध्यान रखिए इंश्योरेंस जो है इनमें से स्टेट लिस्ट में नहीं आता है। इंश्योरेंस तो किस चीज़ का पार्ट है, कौन सी लिस्ट का पार्ट है? इंसु-, इंसु-, जो इंश्योरेंस है वो यूनियन लिस्ट का पार्ट है। आपको पता है कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में तीन तरह की लिस्ट जो है वो बताई गई है। एक स्टेट लिस्ट आती है, एक यूनियन लिस्ट आती है, एक कंकरेंट लिस्ट आती है। तो हमारी जो स्टेट लिस्ट है उसमें फिशरीज भी आता है, एग्रीकल्चर भी आता है, गैम्बलिंग भी आता है। इसके अलावा वहाँ पर क्या क्या आता है, इसके अलावा वहाँ पर लोकल गवर्नमेंट आता है, सैनिटेशन आता है, पब्लिक हेल्थ आता है, पुलिस आता है। ये सब जो है वो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट हैं। और इंश्योरेंस जो है वो आपका यूनियन लिस्ट में आता है। तो यूनियन लिस्ट में आपकी और भी चीज़ें आती हैं। यूनियन लिस्ट में आपका एक तो इंश्योरेंस आ जाता है आपका, इसके अलावा आपकी जो सेंसस होती है, जनगणना होती है, वो भी इसमें आती है। ऑडिट जो आपका होता है वो भी यूनियन लिस्ट में आता है। डिफेंस हो गया, बैंकिंग हो गया, फॉरेन अफेयर्स हो गया, करेंसी हो गया, ये सब चीज़ें जो है आपकी यूनियन लिस्ट में आती हैं। और कंकरेंट लिस्ट में क्या आता है, कंकरेंट लिस्ट में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बताता हूँ जो कंकरेंट लिस्ट में आती हैं। आपका मैरिज हो गया कंकरेंट लिस्ट में आता है, पॉपुलेशन कंट्रोल हो गया, फैमिली प्लानिंग हो गया, ये दोनों जो है ये कहाँ पर आते हैं, यूनियन कंकरेंट लिस्ट में आते हैं। और आपका इसके अलावा फॉरेस्ट हो गया, एजुकेशन हो गया, वेट एंड मेजर हो गया, ये सब जो है आपके कंकरेंट लिस्ट में आते हैं। तो ये ध्यान रखिए। आगे बोलते हैं 145 में which tax is not shared by the state government and not shared by the centre and the states. तो कौन सा कर जो है वो केंद्र एवं राज्य द्वारा नहीं बांटा जाता है। एक ऐसा टैक्स है जो स्टेट और सेंटर के द्वारा शेयर नहीं किया जाता है। जब नॉट शेयर्ड आप यहाँ पर लिखा गया है तो आप ध्यान रखिएगा आपका जो सेल्स टैक्स है, ऑप्शन ए सही आंसर है, विक्रय कर जो है आपका वो सेंटर और स्टेट के द्वारा शेयर नहीं किया जाता। इसके अलावा आप ध्यान रखिए कि आपका जो इनकम टैक्स है, कॉरपोरेशन टैक्स है, यूनियन एक्साइज टैक्स है, ये सभी जो है वो स्टेट और सेंटर के द्वारा शेयर किए जाते हैं, परंतु जो सेल्स टैक्स है वो शेयर नहीं किया जाता। आगे बोलते हैं 146 में recession is that economic situation of country when there is, तो जो मंदी है, मंदी जो है वो किसी देश की वह आर्थिक स्थिति है जब वहाँ पर क्या होता है। मंदी जो है वो किसी देश की वह आर्थिक स्थिति है जब वहाँ पर जो है जो अनसोल्ड स्टॉक्स होते हैं उनकी एक्यूमुलेशन हो जाती है, स्लम्स आ जाता है ट्रेड और इंडस्ट्री में, फॉल होता है कंज्यूमर डिमांड में। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ये सारी की सारी तीन की तीन सिचुएशन जो है वो डिफाइन करती हैं रिसेशन को। रिसेशन ध्यान रखिएगा, अगर अगर देखो मैं आपको कम शब्दों में बताऊं कि रिसेशन होता क्या है, तो रिसेशन देखो किसी भी कंट्री की ऐसी सिचुएशन है जिस सिचुएशन में जो है वहाँ पर जितना भी बिजनेस होता है, इंडस्ट्री होती है, वो पूरी तरह से फेल हो जाता है या फिर आप कह लीजिए सक्सेसफुल नहीं होता, तो उस कंडीशन को, उस सिचुएशन को जो है वो रिसेशन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए 147 क्वेश्चन। 147 क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं the earth rotates around an axis point toward, तो बोलते हैं पृथ्वी की, पृथ्वी जो था वो किस ओर निर्देशित अक्ष के चारों ओर घूमती है। तो अगर सही आंसर होगा पोल स्टार। अर्थ जो है वो रोटेट करती है around an axis pointing toward pole star, जो पोल स्टार की तरफ पॉइंट करते हैं। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर है। तो यहाँ से आप इतना ही याद रखिए। अगला है forty one forty eight question, बोलते हैं trade winds blow in northern hemisphere from, बोलते हैं उत्तरी गोल, गोलार्ध में जो है वो व्यापारिक पवनें बहती हैं किस ओर, तो ये ब्लो करती हैं from north east to south west. Option D जो है वो सही आंसर है। उत्तर पूर्व से जो है वो दक्षिण पश्चिम की ओर जो है ये ब्लो करती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपने कि नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट की ओर ये ब्लो करती हैं। और देखो आपको पता है वीडियो के लास्ट में जो है हम इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन भी जो है वो डिस्कस करते हैं। तो आज की इस वीडियो में जो है हम इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के डिस्कस, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे और सितंबर महीने के जो है हम इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ताकि आपके आने वाले एग्जाम्स में आपको हेल्प मिल सके। सितंबर 2021 तो जो दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं उनमें पहला क्वेश्चन आप ध्यान रखिए कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 जो था वो निकाला गया। अभी जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 निकाला गया इसमें स्विट्जरलैंड ने जो था वो टॉप किया और इंडिया ने जो था वो इसमें कौन सा स्थान हासिल किया, इंडिया को जो है फोर्टी सिक्स्थ पोजीशन जो था वो यहाँ पर प्राप्त हुई। और ये जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है वो किसके द्वारा रिलीज़ किया जाता है, तो ये रिलीज़ किया जाता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, इसके द्वारा जो है इसको रिलीज़ किया जाता है। ये तो पहला करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया। दूसरा करंट अफेयर का क्वेश्चन आपका क्या बनता है कि सितंबर महीने में ही जो था वो स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स भी जो था वो लॉन्च किया गया है। इंडिया में स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स 2020-21 जो था लॉन्च किया गया। इसमें जो था वो गुजरात ने जो था वो पहला स्थान हासिल किया। तो ये आप दूसरा करंट अफेयर का क्वेश्चन याद रखिए। और देखो टेलीग्राम पर जहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते रहते हैं, इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिलती रहती हैं, हर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वहाँ पर आपको टाइम टू टाइम बता दी जाती है। उस पर ज्वाइन करने के लिए अपना टेलीग्राम ओपन कीजिए, वहाँ से सर्च कीजिए at the rate all exam thirty one. उन्नीस हज़ार दो सौ तीन सौ से अधिक लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़ जाइए ताकि आपको भी जो है वो आने वाले हर एक एग्जाम में हेल्प मिलती रहे, जैसे कि पहले भी जो है वो मिलती रही है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.